हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है मकर राशि और शनि की साढ़ेसाती कब समाप्त होगी। क्योंकि यह प्रश्न बार-बार मेरे पास आ रहा है तो आज मकर राशि का समाधान करेंगे, उपाय भी बताएंगे और साढ़ेसाती कब तक और चलेगी और क्या-क्या उसके रिजल्ट रह सकते हैं इसके बारे में जानेंगे और वैवाहिक मामले में कैसी रहेगी उसे भी समझेंगे और अन्य क्या-क्या लाभ नुकसान हो सकते हैं सभी जानकारियां दूंगा आज इस वीडियो में, लेकिन केवल मकर राशि की बात होगी। यदि आपकी जन्म राशि मकर है, अर्थात आपकी कुंडली में चंद्रमा 10 नंबर अंक पर मकर राशि पर लिखा है, तभी यह वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। अब सबसे पहली स्थिति तो आप यह समझें कि साढ़ेसाती कैसे लगती है। शनि जो है वह हर एक राशि पर लगभग 30-30 महीने तक रहता है, लगभग ढाई साल एक राशि पर रहता है। और जब किसी राशि पर शनि की साढ़ेसाती लगती है तो वहाँ पर क्या स्थिति होती है, जैसे मकर राशि की बात चल रही है तो मकर राशि से पहले राशि आती है धनु राशि और मकर राशि के बाद में आती है कुंभ राशि, बीच में पड़ती है मकर राशि। तो यूं मान लें कि मकर राशि जो है उसके पड़ोसी हैं दो राशियां, धनु राशि और कुंभ राशि। तो धनु राशि पर जैसे ही शनि का प्रवेश होता है, गोचर प्रारंभ होता है, मकर राशि वालों को शनि की साढ़ेसाती प्रारंभ हो जाती है। फिर ढाई साल धनु राशि पर रहेगा, ढाई साल मकर पर रहेगा, फिर ढाई साल कुंभ पर रहेगा और जब मीन पर प्रवेश करेगा शनि तो मकर राशि वालों को साढ़ेसाती समाप्त हो जाती है। तो सबसे पहला जो चरण है वह कब आया मकर राशि वालों को, सबसे पहले इसके बारे में जान लें। मैं प्रथम ढाई वर्ष लगभग रहे हैं, वह समय 26 जनवरी 2017 से लेकर 24 जनवरी 2020 तक रहा है। इसे दो टुकड़ों में देखा जाएगा, 26 जनवरी 17 से 20 जून 17 और फिर 26 अक्टूबर 17 से रेगुलर साढ़ेसाती शुरू हो गई और प्रथम जो ढाई साल है 24 जनवरी 2020 को समाप्त हो गए। और इस समय अर्थात 26 जनवरी 17 से लेकर 24 जनवरी 2020 तक शनि मकर राशि वालों के लिए बारहवां पड़ा। और बारहवां शनि क्या-क्या नुकसान उसने दिया होगा, क्या लाभ मिला होगा, उसको भी जानेंगे।
जब भी किसी राशि पर शनि आता है तो उससे आगे वाली राशि अर्थात मकर राशि वालों के लिए शुरुआत के ढाई साल, जब धनु राशि पर शनि ढाई साल चला तो मकर राशि वालों के लिए यह बारहवां शनि कहलाया और यह शनि लोहे के पाए पर आया। तो लोहे का पाया, शास्त्रकारों ने कहा है कि लोहे का पाया यदि शनि आपकी राशि से बारहवां पड़े तो लोहे के पाए पर आता है। ऐसा शनि शुभ नहीं होता है, लेकिन हमने भी देखा है मकर राशि वाले जातक बहुत से हमारे भी संपर्क में हैं, साढ़े साती उनको चल रही है और कोई विशेष समस्या भी नहीं है। तो बारहवां शनि जिसे कहते हैं सिर पर चढ़ती हुई साढ़े साती, 26 जनवरी 17 से लेकर 24 जनवरी 2020 तक पहले जो ढाई साल हैं, इस प्रकार से यह स्थिति रही। और इसमें शास्त्रकार कहते हैं कि किसी न किसी प्रकार की क्षति होती है, अर्थात नुकसान होता है, व्यापार में, नौकरी में नुकसान होता है। यदि बारहवां शनि हो तो व्यापार में, नौकरी में नुकसान होता है, खर्चा बहुत अधिक होता है, आंखों में समस्या रहती है, शोक रहता है, अर्थात घर में किसी वृद्ध व्यक्ति का स्वास्थ्य खराब रहता है या अन्य किसी का स्वास्थ्य और ज़्यादा खराब भी रह सकता है, उससे शोक की स्थिति या अशुभ स्थिति रहती है। और दूर देश की यात्रा भी होती है क्योंकि बारहवां शनि है। कार्यक्षेत्र में हानि होती है और व्यसन, अब इसके लाभ भी आप सुनेंगे थोड़ी देर में, मैं लाभ भी बता रहा हूँ बारहवां शनि क्या लाभ देता है। व्यसन, यदि आप व्यसन करते हैं, गुटखा, पान, सुपारी या और कोई गलत व्यसन है तो वहाँ पर भी शनि उसमें संलग्न करेगा और फिर नुकसान भी देगा। गलत काम करेंगे तो ज़्यादा समस्या रहेगी, आलस्य रहेगा, फिजूल खर्च बहुत ज़्यादा होगा और उससे फिर आप दुखी रहेंगे। और गलत मित्र हैं तो हानि होगी। तो यह स्थिति कब चली है? 26 जनवरी 17 से 24 जनवरी 2020 तक। तो शास्त्रकारों ने इसे बुरा बताया है, लेकिन इसका लाभ भी मिलता है। क्या-क्या लाभ मिल सकते हैं, उस समय क्या लाभ मिला होगा? यदि आप अपना घर छोड़कर किसी दूर स्थान पर जाते हैं, वहाँ पर व्यापार करते हैं या नौकरी करते हैं तो लाभ मिलता है। शिक्षा ग्रहण करते हैं तब भी लाभ मिलता है, खर्चा जरूर होता है। या कोई व्यापार आरंभ करते हैं, उसमें पैसा लगाते हैं तो वहाँ व्यापार भी धीरे-धीरे सुचारू रूप से चलता है, उसमें लाभ भी मिलता है। खर्चा होता है लेकिन लाभ भी मिलता है। दौड़ भाग, विशेषकर दौड़ भाग के कार्यों में विशेष लाभ मिलता है। हालांकि यहाँ पर शास्त्रकारों ने लिखा है कि सिर दर्द बहुत होता है, सिर में रोग होते हैं क्योंकि सिर पर चढ़ती हुई साढ़े साती है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं।
ऐसे बहुत से मकर राशि वाले जातक हमारे संपर्क में हैं, ना तो उनका सिर दर्द हुआ है, ना कोई फिजूल खर्च लिमिट से ज़्यादा हुआ है। तो सबसे पहली स्थिति तो आप यह समझें कि शनि की जो साढ़े साती जब लगती है शुरू के ढाई साल, बहुत ज़्यादा खर्चा होना, काम में नुकसान होना, उन्हीं लोगों के लिए अशुभ है जो कहीं न कहीं अव्यवस्थित काम कर रहे हैं, सही योजना बनाकर काम नहीं कर रहे हैं या आलस्य कर रहे हैं तो फिर समस्या रहती है। अन्यथा शनि तो शत्रु नाश भी करता है, धर्म में भी रुचि देता है। तो ढाई साल शुरू के 26 जनवरी 17 से 24 जनवरी 2020 तक रहे हैं। अब मैं आपको शनि की दूसरी स्थिति बता रहा हूं। अभी वर्तमान में शनि मकर राशि पर ही गोचर कर रहा है। सबसे पहले ढाई साल तक धनु राशि पर रहा, ढाई साल कंप्लीट हो गए 24 जनवरी 2020 को। 24 जनवरी 2020 से लेकर अब 17 जनवरी 2023 तक जो सेकंड चक्र है शनि का, ढाई साल और ढाई ढाई साल के तीन चक्र मिलकर शनि की साढ़े साती बनती है। तो अभी मकर राशि वालों को दूसरा चरण भोगना बाकी है, अभी तक पूरा नहीं हुआ है, 17 जनवरी 2023 तक चलेगा। हालांकि मकर राशि पर शनि दो टुकड़ों में रहेगा, अर्थात दो समय में रहेगा, 24 जनवरी 20 से 29 अप्रैल 2022 और फिर 12 जुलाई 2022 से लेकर 17 जनवरी 2023। आप नोट कर लें, इन दो समयों में शनि मकर राशि पर ही गोचर करेगा, ढाई साल लगभग। अब जब आपकी राशि पर ही शनि का गोचर होगा तो इस शनि को प्रथम शनि कहते हैं, अर्थात पहला शनि कहते हैं। चंद्र कुंडली देखेंगे तो प्रथम भाव में शनि का गोचर। अब इस शनि को शास्त्रकारों ने मध्यम कहा है, शास्त्रकारों ने इसे मध्यम कहा है और सोने का पाया बतलाया है। सोने का पाया भी अशुभ होता है। शास्त्रकारों ने कहा है कि सोने का पाया अशुभ होता है, लेकिन अभी आपकी राशि पर शनि चल रहा है और आपको वास्तव में पता है आपकी स्थिति अभी क्या है। सभी की स्थिति खराब नहीं होती है। शनि न्यायाधीश है। हम जैसे कर्म करते हैं वैसे ही हमको उसके फल भी मिलते हैं शनि के। तो शनि अब ढाई साल मकर राशि पर चल रहा है और यह स्थिति 24 जनवरी 2020 से 29 अप्रैल 2022 पहला टुकड़ा, दूसरा टुकड़ा 12 जुलाई 22 से 17 जनवरी 2023, इन दो टुकड़ों में आपकी राशि पर यह चलेगा। अब शास्त्रकारों ने इसको अशुभ बताया है और वास्तव में शुभ फल भी मिलते हैं, उसको भी मैं स्पष्ट करूंगा। तो सबसे पहले तो इसे पेट वाला शनि कहते हैं कि पहला जो ढाई साल है सिर पे रहता है शनि, फिर ढाई साल पेट पर, अर्थात पेट के रोग बढ़ना, बुद्धि में भ्रम होना। शास्त्रकारों ने क्या कहा है? बुद्धि में भ्रम होना, भ्रमित बुद्धि होना, पता नहीं चलता क्या करें क्या ना करें। भाई बहनों से कलह वाली स्थिति रहती है अभी जो चल रहा है ढाई साल। ना घर ना मित्र, ऐसी स्थिति होती है। ना घर, घर भी नहीं है और मित्र भी नहीं है, ऐसी स्थिति होती है। गरीबी, रोग, मानसिक पीड़ा, तो इस प्रकार की स्थितियां शास्त्रकारों ने लिखी है कि शनि यदि आपकी राशि पर ही गोचर करे तो शारीरिक पीड़ा, रिश्तेदारों से झगड़ा और पेट का रोग। लेकिन एक बात और समझनी होगी कि शनि जो है अभी मकर राशि पर गोचर कर रहा है और मकर राशि का स्वामी शनि ही है। जब शनि अपने ही घर में अपनी ही राशि पर होगा तो क्या अशुभ फल देगा, इसको समझना भी बहुत जरूरी है। तो हमने जो रिजल्ट देखे हैं उसमें लोगों को लाभ भी मिल रहे हैं, क्या-क्या लाभ मिल रहे हैं उनको भी आप समझें। स्व राशि पर यदि शनि है तो ऐसा व्यक्ति दृढ़ निश्चयी होता है, जो सोचता है करके रहता है। तो अभी 17 जनवरी 2023 तक और है शनि मकर राशि पर, इसके 5 साल कंप्लीट होंगे 17 जनवरी 2023 को। फिर अगली स्थिति और बता रहा हूं कि कब तक चलेगा, कब खत्म होगा और अंतिम ढाई साल कब से कब तक हैं और उसमें क्या लाभ हो सकता है, क्या नुकसान भी हो सकता है। तो आपकी राशि पर ही अभी वर्तमान में शनि गोचर कर रहा है 17 जनवरी 2023 तक। दृढ़ निश्चयी बनाएगा, जो सोचेंगे वही करेंगे। अधिकार सत्ता मिलती है, नौकरी में अधिकार मिलता है, अच्छा पद मिलता है, नौकरी में बहुत शुभ रहता है, मान सम्मान की वृद्धि होती है। शनि यहाँ पर भी शुभ है, मान सम्मान में कोई कमी नहीं करेगा। नौकरी में बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। व्यापार में भी नुकसान नहीं देगा शनि, अपनी ही राशि पर है तो नुकसान नहीं देगा, तो कोई दिक्कत वाली व्यापार में भी बात नहीं है। स्वग्रही है इसलिए उत्तम फल देगा शनि। यदि आप नेता हैं, मकर राशि है तो बहुत अच्छी स्थिति है। यदि आपकी मकर राशि है तो यह शनि आपको उच्च पद देगा। सरकारी नौकरी के योग भी बनेंगे इस शनि की साढ़ेसाती से, और ज्ञान की वृद्धि भी होगी। तो अभी शनि आपकी राशि पर ही गोचर कर रहा है। आप चाहें तो कलह करें, आप चाहें तो मेहनत करें तो सफलता भी आपको मिलेगी। तो शनि बुरा नहीं है। ऐसे बहुत से जातक हैं जिनकी मकर राशि है, साढ़ेसाती चल रही है और वे उत्तम भौतिक संसाधनों का लाभ मिल रहा है, सारी सुख सुविधाएं उनके पास है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। और अभी वर्तमान में तो मकर राशि वालों के लिए एक शुभ बात यह भी है कि उनकी राशि पर ही शनि का गोचर है, तो विवाह संबंधित मामलों में भी शुभ है।
यदि आपकी मकर राशि है और अभी 17 जनवरी 2023 तक चलेगा, एक एक स्थिति तो चौबीस उनतीस अप्रैल 2022 को ही समाप्त हो जाएगी, लेकिन फिर वापस आपकी राशि पर यह 12 जुलाई 2022 से 17 जनवरी 23 तक मकर राशि पर रहेगा। इस समय में प्रयास करेंगे तो वैवाहिक मामलों में भी सफलता मिलेगी। कहीं से रिश्ता आता है तो प्रयास करेंगे तो इस समय में विवाह हो जाएगा। तो इससे शुभ और क्या हो सकता है? यदि आप विवाह के लिए तैयार हैं तब भी शुभ है और नौकरी काम धंधे में भी शुभ है। यदि आप गलत मार्ग पर चलते हैं, गलत काम करते हैं, अवैध काम करते हैं, तो शनि शास्त्रकारों ने इसे न्यायाधीश कहा है और यदि आप गलत काम करेंगे तो इसके नुकसान भी आपको भोगने पड़ेंगे। अब जैसे मकर राशि है, अभी किसी व्यक्ति की मकर राशि है और उसने अभी वाहन खरीदा है, मकान खरीदा है, बहुत अच्छे योग हैं, कोई समस्या वाली बात ही नहीं। और योजना बनाएंगे विशेष तौर से अब आने वाले जो ढाई साल हैं उसकी व्याख्या अभी करूंगा। ढाई साल और ज़्यादा अच्छे रहेंगे, ध्यान देंगे तो लाभ मिलेगा। अब आने वाले ढाई साल कौन से हैं उनको भी समझें। तो कुल मिलाकर 26 जनवरी 17 से चल रहा है, ढाई साल खत्म हुए 24 जनवरी 2020 को। फिर अभी दूसरा अंश चल रहा है जो सोने के पाए पर है, ढाई साल उसके अभी समाप्त होने वाले हैं 17 जनवरी 2023 को पूर्ण रूप से। फिर तीसरा चरण चलेगा शनि का, फिर ढाई साल और रहेगा, इसे ही साढ़े साती कहते हैं। तो ढाई साल अब कुंभ राशि पर रहेगा, मकर राशि से उतरकर कुंभ राशि पर गोचर करेगा, लेकिन फिर भी मकर राशि वालों को अभी साढ़े साती और भोगनी होगी ढाई साल। अब यह स्थिति सबसे पहला टुकड़ा है उनतीस अप्रैल 22 से 12 जुलाई 2022 कुंभ राशि पर रहेगा शनि। फिर दूसरी स्थिति रेगुलर 17 जनवरी 2023 से 29 मार्च 2025 तक चलेगा। तो कुल मिलाकर आपने यह समझा कि शनि की साढ़े साती प्रारंभ कब हुई, 26 जनवरी 2017 को, और समाप्त कब होगी, 29 मार्च 2025 को। अब ये जो आने वाले ढाई साल हैं कैसे रहेंगे आपके लिए? चांदी का पाया रहेगा। आपकी राशि से दूसरा शनि है, इसलिए शास्त्रकारों ने इसे कहा है ऐसा शनि शुभ होता है, चांदी के पाए पर पाए पर होता है और लाभ भी देता है। कहीं कहीं विद्वानों ने इसे अशुभ भी कहा है। पहले अशुभ बातें सुन लें, फिर शुभ की चर्चा करेंगे। दूसरा शनि आपकी राशि से दूसरा शनि है तो यह पैरों पर है, तो पैरों पर थोड़ा सा ध्यान देवें, दुर्घटनाओं से बचें। पैरों में कोई तकलीफ है तो ध्यान देवें। विशेषकर यदि आप आपकी आयु अधिक है, बूढ़े हैं, वृद्ध हैं, तो अपने पैरों पर, अपने स्वास्थ्य पर अब ध्यान अवश्य लगावें, क्योंकि शास्त्रकारों ने यह भी कहा है कि शब, जब शनि उतरता है तो उस समय फ़ायदा तो देता है, लेकिन वृद्ध लोगों के लिए स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है। तो वृद्ध आपकी मकर राशि है, आपकी आयु बहुत अधिक है, तो आप स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देवें। तो शास्त्रकारों ने अब इस अंतिम शनि के जो अंतिम चरण है इसके बारे में क्या कहा है, सबसे पहले अशुभ फल सुन लें। धन की कमी, परिवार में कलह, दुर्घटना, कार्यों में असफलता, माँ को कष्ट, शरीर में रोग, ऐसी स्थितियाँ बताई है। लेकिन शुभ फल भी अवश्य मिलेंगे, क्योंकि शनि अब कुंभ राशि पर गोचर करेगा। मकर राशि वालों के लिए यह शनि काफ़ी अच्छा रहेगा। थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी। और बहुत से लोग कहते हैं कि साढ़े साती कब उतरे तो हम सुखी होवें, जबकि शनि की साढ़े साती ही व्यक्ति को जीवन में उन्नति देती है। ये वो टुकड़े हैं जीवन के, वो अंश हैं जहाँ पर व्यक्ति को थोड़ा सा परिश्रम अधिक करना पड़ता है। उसके सामने अच्छे अच्छे ऑप्शन भी आते हैं, नौकरियाँ भी आती है, सारी स्थितियाँ बनती है, लेकिन यदि वह ध्यान नहीं देगा तो नुकसान भी होते हैं और फिर बाद में पछताता है कि मेरे पास अपॉर्चुनिटी तो आई, लेकिन मैं उस काम को कर नहीं पाया। तो अब ढाई साल और बचे हैं इसके, 17 जनवरी 2023 के बाद ढाई साल और चलेगा शनि की साढ़े साती मकर राशि वालों के लिए और चलेगी। और वहाँ पर स्वराशि का, कुंभ राशि का शनि होने से शुभ रहेगा। वाणी से आप लाभ प्राप्त करेंगे, आपकी वाणी में गंभीरता रहेगी, जो भी बात कहेंगे वह बात अगला व्यक्ति मानेगा और उससे आपको लाभ मिलेगा। दूर स्थानों से भी आपको लाभ मिलेगा, किसी दूर स्थान पर जाते हैं तो वहाँ से भी आपको लाभ मिलेगा। धीरे धीरे अब आपकी जमा पूंजी जो है, उस बैंक बैलेंस जो है उसमें भी वृद्धि होगी, पैसा बढ़ेगा, बैंक बैलेंस बढ़ेगा। इसलिए आप अवश्य ध्यान लगावें। अगर आप किसी पद पर जाना चाहते हैं, थोड़ा सा प्रयास करें, अब अगले साल से ही अच्छा पद भी मिल सकता है, नौकरी में तरक्की मिल सकती है। और विवाह में थोड़ा सा ध्यान आपको लगाना पड़ेगा। 17 जनवरी 23 तक तो कोई बड़ी समस्या नहीं है, लेकिन 17 जनवरी 2023 के बाद आपको वैवाहिक मामलों में थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, अन्यथा फिर देरी होती चली जाएगी। रिश्ते आएंगे, ध्यान नहीं देंगे तो देरी होगी। यदि आपकी मकर राशि है तो यह साढ़े साती उस समय 17 जनवरी 23 के बाद फिर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा वैवाहिक मामलों में। वाहन मकान का योग अवश्य बनेगा, तो अगले साल से ही अच्छा योग बनने वाला है, मकान वाहन का योग बनेगा, लेकिन अधिक कर्ज से बचें।
वाहन ऐसा खरीदें, आप खरीद सकते हैं, आपकी कैपेसिटी है, उतना ही धन खर्च करें। मकान खरीदना है, बहुत ज़्यादा खर्च ना करें, ज़्यादा कर्ज लेकर मकान ना खरीदें। योग तो बनेगा लेकिन ज़्यादा कर्जा नहीं लेना है, बस इसी बात पर ध्यान रखना है। लेकिन मकान वाहन का योग अवश्य बनेगा। शनि होशियारी देगा, चतुरता देगा और उससे आप अपना काम बना लेंगे। तो शास्त्रकारों ने तो इसे, शास्त्रकारों ने इसे अशुभ कहा है, लेकिन वास्तव में रिजल्ट शुभ मिलेंगे। जैसा कि हम देख रहे हैं, अनेक मकर राशि वाले जातक हमारे पास आते हैं और आने वाले समय में भी उनको लाभ मिलेगा। अंतिम ढाई साल है, इसका अधिक से अधिक लाभ उठाएं। शनि की साढ़े साती शुभ होती है, ना कि अशुभ। आप दूरदर्शी होंगे और बहुत दूर तक की सोचेंगे और आने वाले भविष्य के बारे में भी सोचेंगे और ऐसी योजना बनाएंगे जो आपके लिए शुभ होगी, उसका लाभ आपको मिलेगा। तो शनि की साढ़े साती नुकसान नहीं देगी और अधिकारियों से भी लाभ मिलेगा। आपके जो अधिकारी हैं नौकरी में हैं, कोई बड़े अधिकारी हैं, वहाँ पर लाभ मिलेगा और व्यापार में भी लाभ मिलेगा, शिक्षा में भी लाभ मिलेगा। कहीं बाहर जाकर शिक्षा लेना चाहते हैं तब भी लाभ मिलेगा। तो अब जो ढाई साल आने वाले हैं बुरे नहीं हैं, लेकिन शनि की साढ़े साती बड़ा अंश देखें तो 26 जनवरी 17 से प्रारंभ वाली स्थिति मैंने बताई और यह स्थिति चलेगी 29 मार्च 2025 तक। ये तीन टुकड़े हैं और अब चांदी के पाए पर आएगा। 17 जनवरी 2023 से रेगुलर रहेगा 29 मार्च 2025 तक। फिर उसके बाद ही साढ़े साती समाप्त होगी। लेकिन इस साढ़े साती का अधिक से अधिक लाभ उठाएं। मैंने जो जानकारियां दी है उस पर थोड़ा सा ध्यान देंगे, अमल करेंगे तो लाभ मिलेगा। और अच्छे काम करें, किसी का शोषण करके पैसा ना कमाएं, कोई गलत काम ना करें, अन्यथा यह शनि आपको उल्टे रिजल्ट देगा, शुभ की जगह अशुभ फल देगा। तो हमेशा लोगों का अच्छा सोचें, अच्छा काम करें, अच्छे विचार रखें। और उपाय, शनि की साढ़े साती का उपाय, लोग अनाप शनाप खर्च करते हैं, शनि के जाप कराते हैं या और कोई बहुत बड़ा दान करते हैं। दान करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन और पूजा पाठ करना भी बुरा नहीं है, लेकिन लिमिट से ज़्यादा खर्च करना बहुत बुरा है और फिर आपको रिजल्ट ना मिले तो समस्या रहती है। आपको शनि की साढ़े साती चल रही है तो आपको केवल एक ही उपाय करना है। नियमित रोज एक माला अर्थात 108 बार रुद्राक्ष की माला हो या अन्य कोई माला हो, उस पर उस माला को लेकर 108 मंत्र बोलने हैं संपुटित महामृत्युंजय मंत्र के। तो संपुटित महामृत्युंजय मंत्र आप करेंगे और यदि आप नहीं करना जानते हैं तो आजकल तो यूट्यूब पर वीडियो भी उपलब्ध हैं, उनको पहले आप देखें, सुनें और फिर उसका वाचन करें। तो महामृत्युंजय मंत्र, सिंपल महामृत्युंजय मंत्र भी करेंगे तो इस शनि की साढ़े साती का कोई भी दुष्प्रभाव आपके ऊपर नहीं रहेगा। और साढ़े साती बुरी नहीं है, शुभ है। आपने देखा, मैंने बताया क्या क्या शुभ फल भी शनि देता है और आने वाले समय में आपको देगा। तो इसका अधिक से अधिक लाभ उठाएं और विशेषकर अभी इस 2022 में 17 जनवरी 23 से पहले पहले वैवाहिक मामलों में सफलता मिलेगी। ध्यान देंगे तो लाभ मिलेगा। मैंने जो उपाय बताए हैं एक ही उपाय है और दूसरा उपाय अगर चाहें तो सुंदरकांड भी कर सकते हैं। तो उपाय को करें, उपाय करेंगे तो और ज़्यादा लाभ आपको मिलेगा, सभी प्रकार से लाभ मिलेगा। और यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर भी अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।